आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सावन के प्रथम दिन आपको राशी अनुसार किस प्रकार भगवान श्यू का अभिशेक करना है एवम मेश राशी वाल रुजातक हैं उन्हें भगवान श्यू का प्रथम दिन किस प्रकार भिशेक करना है मेश राशी वाल रुजातक हैं उन्हें जल से भगवान श्यू का भिशेक करना है इसी प्रकार ब्रसब राशी वाले जातक हैं उन्हें सफीर फूल भगवान श्यू पर अर्पित करना है मित्वन राशी वाले जातक हैं उनको भगवान श्यू पर गन्ने के रस से अबशेक करना है इसी प्रकार शिंग राशी वाले जातक हैं उनको जल में गुड मिलाकर भगवान श्यू का अबशेक करना है कन्या राशी वाले जातक हैं वे भांग से भगवान श्यू का अबशेक कर सकते हैं इसी प्रकार तुला रासी वाले जो जातक हैं वो इत्र या सुघंदे जल से भगवान शीव का अभिशेक करें इसके बाद आई ये बात करते हैं वरचिक रासी की वर्चिक राशी वाले जो जातक हैं उनको भगवान श्यू का सहद और दूद से अभिशेक करना चाहिए एवं धनू राशी वाले जो जातक हैं उनको सहद से भगवान श्यू का भिशेक करना चाहिए मकर राशी वाले जातक गंगा जल से भगवान श्यू का अभिशेख करें एवं कुम राशी वाले जातक हैं उनको भगवान श्यू का दही से अभिशेख करना चाहिए एवं अब बात करते हैं अन्तिम एवं मीन राशी की मीन राशी वाले विजातक है उनको दूद में सहत मिलाकर भगवान शिव का अभिशेक करना चाहिए तो भगवान शिव का प्रथम दिन इस प्रकार आप अभिशेक कर सकते हैं इससे आपको लाप राप्त होगा और भगवान शिव अतिशीगर प्रसंद होंगे धन्वाद दोस्तों बने रहें दिव द्रश्ट के साथ देखते रहें रूचक जानकरी वर वीडियो और अभी हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हैं